हिमाचल परदेश करमचारी चेन आयोग हमीरपूर ने परिक्षा के बाद टाइपिंग टेस्ट के लिए पूरी पारज़शता बरती जा रहे हैं ताकि पात्र अव्यार्थियों का चेन सही डंग से हो सके वकाइदा इसके लिए चेन आयोग ने तियारी करके और सेसी टीवी कैमरों की निगरानी में टेस्ट लिये जा रहे हैं हिमाचिल परदीस करमचारी चेन आयोग कारेले हमीरपूर में लिम्टेड डिरेक्टर रिक्यूट्मेंट क्लरक के पदों के लिए लिखित परिक्षा में उतरिन रहे अव्यार्थियों के टाइपिंग स्किल टेस्ट लिये गए ये प्रक्रिया दो दिन तक चलेगी पहले दिन दो सु अव्यार्थियों ने टाइपिंग टेस्ट दिया लिखित परिक्षा चार सु एक अव्यार्थियों के पास की है दो दिन तक चलने वाली इस प्रक्रिया में अव्यार्थियों को स्किल टाइपिंग टेस्ट के दौरा दस वजे से शुरू की गई, हिमांचल प्रदेश करमचारी चेन आयोग की सच्ची वजी तेंदर कवर ने बताया कि लडियार कलर्क पर पर आयोग कारले द्वारा लिखित परिक्षा ले गई, लडियार के 275 पर परिक्षा ले गई, परिक्षा हिमांचल प्रदेश करमचारी आयोग कारले में दो दिन सक्च चलेगी और कल दो दिनों के लिए कलर्क की एक कोस्ट है, लिम्टी डिरेक्ट रेक्ट रेक्ट मेंट के थ्रूद इसको भरा जाना है, इसमें 401 अभियर्थी जो है दो दिनों के लिए 200 और 201 के दो दिनों में जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए अलग अलग ग्रुप्स में बैठें जादा तर अधिकतर जो अभियर्थी हैं हमारे वो इंग्लिश मीडियम में टाइप करते हैं और इंग्लिश मीडियम में जो टाइपिंग स्पीड है वो 25 वर्ड्स पर मिनट के इसाब से है लगकुल मला के 200 वर्ड्स या दूसरी भाषा में बुलें तो सड़े 1200 स्ट्रॉक्स उनको मिनिमम टाइप करने पड़ते हैं तो उसमें कम से कम गलतियां हो उस चीज को सुनिशित करने के लिए यहां फर्मूला बेस्ट इवैल्यवेशन बाद में रखी गई है और हिंदी मीडियम में यही टाइपिंग 20 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से है 10 मिनट के टाइपिंग में उनको 200 शब्द करने पड़ते हैं और 1000 स्ट्रॉक्स की रिक्वार्मेंट रेती है तो ये दो दिनों तक ये स्किल टेस्ट चलेगा पूरी स्किल टेस्ट अंडर CCTV सर्विलेंस जो है हम यहां पर करते हैं और स्किल टेस्ट के उपरांत हर बेच में उनको जब वो कंप्लीट कर देते हैं तो उनका द्वारा किया हुआ टाइप जो स्क्रिप्ट है उसकी कोपी उनको जो है इन वीजिलेटर की प्रेजेंस में उनके साइन के साथ उनका साइन भी हम अपने रिकॉर्ड में लेते हैं केंडिडेट का उनको हैंड़ ओवर कर दी जाती है ताकि पूरी पारदर्शिता इसमें कुल जो है 200 गजतर पोस्ट से हैं जिसके लिए रि प्रोसेसिंग कर दी जाए है